तो चलिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अभी हम लोग बात करने वाले हैं एम्स गोरखपुर के तहत 142 पदों की वैकेंसी आ चुकी है। इसके लिए में जो है बहुत सारी वैकेंसी है, कुल सोलह तरह की वैकेंसी है, जैसे कि clinical assistant, hotel warden, lab assistant, lab technician, बहुत तरह की वैकेंसी है। कुल सोलह तरह की वैकेंसी है। इसमें कुल पदों की बात किया जाए 142 पदों की वैकेंसी है। इस फॉर्म को भरने के लिए क्या प्रोसेस है, क्या एज लिमिट है, क्या क्वालिफिकेशन है, फॉर्म भराना स्टार्ट कब से है, कब से लास्ट डेट कब तक है, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी देने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले मेरा वीडियो अगर आपको सही लगे, यानी लगे मैं आपको सही जानकारी दे पाया, हो सके तो वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को लाइक कर चाहे सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे यह होगा कि आने वाले समय में किसी तरह का अपडेट या किसी तरह वैकेंसी आता है तो सबसे पहले आपको पता चलेगा, उसकी जानकारी ले पाएंगे। तो चलते हैं स्क्रीन पे और देखते हैं कि एम्स गोरखपुर के तहत 142 पदों की जो वैकेंसी आई है, इसे आप घर बैठे किस तरह अप्लाई कर सकते हैं और आपको अप्लाई का लिंक कहाँ से मिलने वाला है।
सबसे पहले आपको गूगल या तो फिर क्रोम में किसी एक पे जाना होगा। आने के बाद सर्च बॉक्स में सर्च करना aiims gorakhpur. aiims gorakhpur लिखे इसे सर्च करेंगे। फर्स्ट में मेंशन करा है aiims gorakhpur, इस पर क्लिक करके आपको ओपन हो जाना है। जैसे इस पर क्लिक करके ओपन हो जाएंगे, मैं आपको अभी बताने वाला हूँ कि जो है aiims gorakhpur का ऑफिशियल वेबसाइट पे आपको 142 पदों की वैकेंसी देखने को मिलेगा। तो सबसे पहले ये ओपन हो रहा है, जैसे ये ओपन हो जाएगा आप जो है aiims gorakhpur का ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं। इसके तहत किसी तरह का वैकेंसी आता है सारा यहाँ पे शो होता है। यहाँ देखते हैं मेंशन करा अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गोरखपुर, यानी aiims का ये ऑफिशियल वेबसाइट पे आ चुके हैं गोरखपुर का। इसके तहत किसी तरह वैकेंसी आता है सारा यहाँ पे शो होता है। तो मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि aiims gorakhpur के तहत एक सौ बयालीस पदों की वैकेंसी आ चुकी है। उसके लिए सबसे पहले आपको यहाँ पे रिक्वायरमेंट का ऑप्शन दिख रहा है। रिक्वायरमेंट का ऑप्शन जैसे टच करेंगे यहाँ पर करंट का ऑप्शन दिखेगा। जैसे करंट का ऑप्शन टच करेंगे यहाँ पर नोटिस का ऑप्शन दिखेगा। जैसे नोटिस का ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके एक और नोटिफिकेशन का ऑप्शन दिखेगा। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी देने वाला हूँ। अगर आपको लगेगा सही मैं बता रहा हूँ तो वीडियो को देखने के बाद वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यहाँ पे मेंशन कर रहा है सेकंड नंबर पे direct requirement for group A B and group C. तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको दिखा है, details advertisement group A B C जैसे क्लिक करेंगे आपको नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा। जैसे ये नोटिफिकेशन ओपन हो जाएगा यहाँ पे मेंशन कर रहा है अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान गोरखपुर की तरफ से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। यह 28 तारीख को ही नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है, मेंशन कर रहा है। वैसे मैं आपको बता दूं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन का लिंक और अप्लाई का लिंक दोनों का लिंक मिल जाएगा। इससे क्या होगा, आप डायरेक्ट जो है नोटिफिकेशन के लिंक पे और अप्लाई के लिंक पे आ सकते हैं और जानकारी ले सकते हैं। तो सबसे पहले आपको हम बता दें इसमें बहुत सारा वैकेंसी है, जैसे क्लीनर के लिए है, असिस्टेंट के लिए है, होटल वार्डन के लिए, लैब टेक्नीशियन के लिए है और इस तरह बहुत सारा वैकेंसी है। जैसे टोटल सोलह पदों की वैकेंसी है, यहाँ पे मेंशन करा टोटल सोलह सीट की तरह वैकेंसी है। और कुल पोस्टों की बात किया जाए एक सौ बयालीस कुल पदों की वैकेंसी है। जैसे कि बात किया जाए असिस्टेंट एन एस में जो एक पदों की वैकेंसी है, और हॉस्टल जैसे कि हॉस्टल जो गार्डन होता है उसमें सिर्फ दो पदों की वैकेंसी है। और स्टेनोग्राफर में एक पदों की वैकेंसी है। और इस तरह का आप देख सकते हैं टोटल जो है सोलह है और इसमें एक सौ बयालीस पदों की टोटल वैकेंसी है।
अब थोड़ा सा आगे स्टेप बाय स्टेप जानकारी लेते हैं। जैसे टोटल ट्यूटर और क्लीनर असिस्टेंट के लिए अगर फॉर्म अप्लाई करते हैं, इसमें कुल पंद्रह पदों की वैकेंसी है। कैटेगरी की बात किया जाए, you are category में आठ पदों की वैकेंसी है, यू डब्ल्यू एस में एक, ओ बी सी में तीन, एस टी में एक और एस सी में दो पदों की वैकेंसी है। एज लिमिट की बात किया जाए, इसमें पचास साल तक के लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। सी बी टी एग्जाम आपका होने वाला है, यहाँ पे सारा चीज़ मेंशन कर रहा है। और यहाँ पे आपका एग्जाम एग्जामिनेशन की बात किया जाए, यानी कि आपका क्वालिफिकेशन की बात किया जाए, तो बीएससी नर्सिंग आपके पास रहना चाहिए, तो ये फॉर्म आप अप्लाई कर सकते हैं। आप जिस पोस्ट पे याद रहे, आप जिस पोस्ट के लिए अगर फॉर्म अप्लाई करेंगे वो आप खुद से नोटिफिकेशन देख लेंगे, उसके बाद आप देख लेंगे उसका क्वालिफिकेशन क्या है, क्योंकि सबों का क्वालिफिकेशन अलग अलग है। तो देख सकते हैं इसमें भी जो है स्टाफ नर्स गार्डन के लिए अगर अप्लाई करते हैं, ये भी बीएससी नर्सिंग का फॉर्म खोज रहे हैं, जिसमें संतावन पदों वैकेंसी है। और इसमें एज लिमिट की बात किया जाए, इक्कीस साल से लेके जो पैंतीस साल के लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। और अगला देख लेते हैं, जैसे कि आप मेडिकल सोशल वर्कर के लिए फॉर्म अप्लाई करते हैं, इसमें एमए की कोर्स होना चाहिए आपके पास, जिसमें आपका अठारह साल से पैंतीस साल के बीच होना चाहिए। इसमें सिर्फ you are category वालों में से एक पदों की वैकेंसी है। अगला है असिस्टेंट। जैसे असिस्टेंट की बात किया जाए, आपका डिग्री जो होना चाहिए यूनिवर्सिटी से होना चाहिए, तो ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ग्रेजुएशन पास होना चाहिए। इसमें कुल एक पदों की वैकेंसी है, इसमें इक्कीस साल से लेकर तीस साल के लोग फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। आप जिस पोस्ट के लिए फॉर्म पहले अप्लाई करेंगे वो पोस्ट आप देख लेंगे, उसके आपके क्वालिफिकेशन के हिसाब से जो पोस्ट है वो पोस्ट अभी आप अप्लाई करेंगे, उसके बाद आपको सभी जानकारी मिल जाएगा। थोड़ा नीचे कर लेते हैं। अब जो जो इसमें रिक्वायरमेंट है, जो जो पोस्ट है, सबकी मैं आपको स्टेप बाय स्टेप जानकारी देता हूँ। तो सबसे पहले बात किया जाए एग्जाम सेंटर की, आपका एग्जाम सेंटर गोरखपुर, लखनऊ और दिल्ली रहने वाला है। यहाँ पे आपका जो है इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा, इतने तीन सेंटर पे इसका एग्ज़ाम लिया जाएगा। और देख लेते हैं जो भी होगा जानकारी, मैं आपको सभी जानकारी देने वाला हूँ। और तो यहाँ पे कुछ तो है नहीं, जैसे आ जाएंगे यहाँ पे देख सकते हैं। हाँ, यहाँ पे जो है how to apply का ऑप्शन दिख रहा है कि आप फॉर्म अप्लाई कैसे होगा। तो फॉर्म अप्लाई का डेट स्टार्ट डेट अट्ठाईस अक्टूबर है, फॉर्म भरने का लास्ट डेट इक्कीस नवंबर तक फॉर्म भर सकते हैं। इसमें आपका जो फोटोग्राफ जो है फोर पॉइंट फाइव सेंटीमीटर से थ्री पॉइंट फाइव सेंटीमीटर का बीस से पचास के बी का चाहिए। सिग्नेचर जो विद the blank pen का पिन का चाहिए, जिसमें दस से बीस के बी का चाहिए। ये सब हो गया। और अब देख लेते हैं इसमें है एप्लीकेशन है, आपको किस तरह अप्लाई करना है। मैं आपको बता दूंगा कि फॉर्म किस तरह आपको अप्लाई करने का प्रोसेस है। पहले आप बताते हैं कि इसमें फ़ी की जो बात है, यानी कि जनरल वाले की जो बात किया जाए सत्रह सौ पचास है विथ प्लस जीएसटी आपको लगा के जो सत्रह सौ सत्तर रुपये लगने वाला है। और एस सी एस टी की बात किया जाए जिसमें चौदह सौ सोलह रुपया लगने वाला है। और नॉर्मल फ़ी जो बारह सौ रुपया प्लस जीएसटी जो है टोटल मिला के चौदह सौ सोलह रुपया लगने वाला है। ये सब जानने के बाद आपको हम बता दें एज लिमिट की छूट की बात जो है, एज लिमिट में छूट जो है कितना छूट मिलता है, मैं आपको वो भी जानकारी देता हूँ। आपके कैटेगरी के हिसाब से कितना छूट मिलने वाला है। छूट के लिए पेज नंबर चौबीस पे आ जाना, जैसे पेज नंबर चौबीस पे आ जाएंगे, यहाँ पे मेंशन कर रहा है, जैसे देख सकते हैं कि एस सी एस टी वालों में पाँच साल की छूट, ओ बी सी में तीन सालों की और E P W B D वालों में जो दस सालों के पता के छूट मिलने वाला एज लिमिट की छूट। अब ये सब जानने के बाद फॉर्म किस तरह अप्लाई करेंगे, इसके लिए आपको बैक आ जाना है। जैसे बैक आ जाएंगे, यहाँ पे मेंशन करा अप्लाई online, इस पर क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे यहाँ से आप अप्लाई के ऑप्शन पे आ जाएंगे। वैसे आपको हम बता दिए हैं कि डिस्क्रिप्शन में नोटिफिकेशन का लिंक और अप्लाई का लिंक दोनों का लिंक दिया हुआ है, आप डायरेक्ट आके यहाँ से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप स्टार्टिंग डेट मिला लेंगे, स्टार्टिंग अट्ठाईस अक्टूबर तक, फॉर्म भरने का लास्ट डेट इक्कीस नवंबर तक है। और यहाँ मेंशन लास्ट डेट of print of application, अगर आप प्रिंट करना भूल गए हैं तो सोलह सॉरी छः दिसंबर तक फॉर्म प्रिंट कर सकते हैं, आप ऐसा मेंशन कर रहा है। और ऑनलाइन अगर आपने पेमेंट फ़ी नहीं किया तो अट्ठाईस अक्टूबर से लेके जो इक्कीस नवंबर तक ही पेमेंट फ़ी आपका होने रहने वाला है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड बोला जा रहा है। तो आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर तो है नहीं, उसके लिए सबसे पहले आपको click here for new registration के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे यहाँ से आपको फर्स्ट नाम, कन्फर्म फर्स्ट नाम, middle name, confirm middle name, last name, confirm last name, full नाम ऑटोमेटिक आपका आ जाएगा। यहाँ पे फिर mobile number, confirm mobile number, captcha जो है email ID, confirm email ID, captcha code देने के बाद यहाँ सेव एंड नेक्स्ट कर लेंगे। इससे क्या होगा, आप रजिस्ट्रेशन हो जाएंगे। रजिस्ट्रेशन होने के बाद फिर से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर आपका पासवर्ड मिला होगा, यहाँ से लॉगिन कर लेंगे। फिर कैप्चा देने के बाद यहाँ से सबमिट करेंगे, उसके बाद आप लॉगिन हो जाएंगे। उसका जो भी प्रोसेस, जो भी फ़ी लगेगा सबमिट कर लेंगे, आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। I hope मेरे पास किसी स्टूडेंट का नहीं रहता है जो मैं झूठ मूठ का आपको फॉर्म भर दिखाऊं। मेरा काम है सिर्फ आपको जानकारी पहुंचाना है कि किस जगह से कौन सा पोस्ट या किस जगह से कौन सा वैकेंसी आया। अगर आप, आपको फिर भी फॉर्म भरने में किसी तरह का परेशानी अगर होता है तो आप हमें इंस्टाग्राम या फेसबुक के माध्यम से कांटेक्ट कर हेल्प ले सकते हैं। मैं आपको पूरा हेल्प करने की कोशिश करूँगा जहाँ तक होगा। और हो सके तो अगर आपको लगा कि मैंने आपको सही जानकारी दिया है तो वीडियो देखने के बाद आप वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। इससे यह होगा कि आने वाले समय किसी तरह का अपडेट या किसी तरह वैकेंसी आता है तो सबसे पहले आपको पता चलेगा, उस जानकारी ले पाएंगे। और हो सके इस वीडियो अपने ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, क्योंकि इसमें एम्स गोरखपुर के तहत 142 पदों की वैकेंसी है, कुछ लोगों को पता नहीं चल पाएगा, इसलिए इस वीडियो के माध्यम से उनको पता चलेगा तो वीडियो successful हो पाएगा। तो मिलते हैं किसी और अपडेट के साथ, किसी और वैकेंसी के साथ। धन्यवाद।